जै माताराणी दोस्तों मेरे जायन नीता विक्रम में आपका स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त नीता आप सब क्यासे हैं दोस्तों हमेशा की तरफ माताराणी का जैकारा सदेब लगाई है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सूरिक ग्रहन के विशे में यह इस साल में पढ़ने वाला तीसरा ग्रहन है 2 जुलाई 2019 की तारिक को मंगलवार यानि ट्यूसरी के दिन यह सूरिक ग्रहन पढ़ने वाला है दोस्तों इसके बारे में बात करने से पहले आपको एक आवश्यक सूशना देना चाहती हूँ यह सूरिक ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा और दोस्तों जिस शेत्र में सूरिक ग्रहन दिखाई नहीं देता है वहाँ ग्रहन का सूतक नहीं लगता है वहाँ पर ग्रहन की समापती पर दान इत्यादी करना अवश्यक नहीं होता है तो भारत में दोस्तों आपको ग्रहन का सुथक नहीं लग रहा है क्योंकि यह ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा अब दोस्तों अगर आज आज आप चैनल पर पहली बारा आए तो सबसे फ़र आप चैनल जरूर सब्सक्राइब करेशले करेगा आज का वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो इसे लाइक जरूर करिए कमेंट करके मुझे बताए वीडियो आपको कैसा लग रहा है बहुत कुशी होती है दोस्तों आपके हमिशा कमेंट पढ़के सो प्लीज कमेंट जरू करिएगा चली जट पर वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों सूर्य ग्रहन आने वाला है 2 जुलाई 2019 की तारिफ को मंगलवार के देनियाने त्यूस्डे के दिन आशान क्रिट्शपक्ष की अमावस्या को इसे हम खग्राश सूर्य ग्रहन भी कहेंगे यह ग्रहन अमेरिका प्रशांत महासागर में दिखाई देगा और भारत के समय के अनुसार रात के 10 बच के 25 मिनिट से यह ग्रहन शुरू हो जाएगा इस ग्रहन का मध्य काल 12 बच के 53 मिनिट का रात्रीका यानि मध्य रात्रीका है और इस ग्रहन का समाप्ति का समे, 3 बच के 21 मिनिट से यह बी रात्रीका समय है तो यह ग्रहन टोटल 4 घंटे शापस रहने वाला है, पर यह ग्रहन केवल अमेरिका और प्रशांत महासागर के देशं में लग रहा है तो वहां के लोगों को इसका सूतक लगेगा और वहीं पर इसका दान इत्याती कारे करे जाना चाहिए तो अगर आपके देश में यह ग्रहन देखा जा सकता है तो आपको जो भी वहां पे समय बताया जाता है ग्रहन के शुरू होने का उससे 12 घंटे पहले सूरी ग्रहन का सूतक शुरू हो जाता है जैसे अगर आपके देश में इसका समय करीबन दिन के 12 बजे है तो राते के 12 अनकारी कमेंट सेक्शन में लिख के देदू और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक जरू करिए आप सबी के जीवन में धेरों खुशियां आएं इसी कामना के साथ मैं आज का वीडियो यहीं समाप्त करती ह अगली बाद फिर आपसे मिलूँगी तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों